राहुल गांधी की सदस्यता रद्द होने के बाद से लगातार कांग्रेस कार्यकर्ता जो हैं उसका विरोध कर रहे हैं और पूरे देश में उसका प्रदर्शन कर रहे हैं। आज राजधानी Lucknow के शहीद स्मारक में आप देख सकते हैं मौन सत्याग्रह किया जा रहा है। जिस तरह से आप देख रहे हैं भारी मात्रा में कांग्रेस कार्यकर्ता यहाँ पर मौन सत्याग्रह कर रहे हैं और राहुल गांधी का जो समर्थन है वो पूर्णतया यहाँ पर किया जा रहा है। आप देख सकते हैं कितनी भारी मात्रा में भीड़ है। कांग्रेस के प्रांतीय अध्यक्ष जो हैं, प्रदेश अध्यक्ष brijlal khabri समेत पूरे कांग्रेस के कार्यकर्ता यहाँ पर मौजूद हैं और सत्याग्रह यहाँ पर किया जा रहा है। और अब देखने वाली बात यह है कि इस सत्याग्रह का मौजूदा सरकार पर कितना असर पड़ता है और 2024 के जो लोकसभा चुनाव है उसमें कांग्रेस पार्टी की क्या भागीदारी रहेगी। क्या है पूरा जो मौन सत्याग्रह का क्या स्ट्रेटजी है?
देखिए, देश में बढ़ती बेरोजगारी, महंगाई और भारतीय संविधान को जिस तरीके से छिन्न भिन्न करने का षड्यंत्र चल रहा है, भारतीय अर्थव्यवस्था को किसी तरीके से भी नुकसान पहुंचाने का जो षड्यंत्र मोदी सरकार ने इन नौ वर्षों में किया है, उसको लेकर आदरणीय राहुल गांधी जी ने हमेशा आवाज़ बुलंद किया। सड़क से लेकर संसद तक कांग्रेस पार्टी और हमारे ए, हर महबूब नेता राहुल गांधी जी ने जो मुद्दे उठाए संसद में, उनका माइक बंद करके देख लिया। इसके बाद राजनीतिक षड्यंत्र जितना करना था उन्होंने कर दिया, पर उन्होंने भारत जोड़ो यात्रा के दौरान जब लाखों लाखों करोड़ों लोग जब उनके साथ जुड़ गए, जब पूरे भारत को ये समझ में आने लगा कि इस देश को नफरत विघटन बंटवारे की ओर ले जा रही है ये मौजूदा सरकार, और आज हम अपनी खुद की मेहनत की कमाई पे भी डाका पड़ रहा है। तमाम तरीके के ऐसे आर्थिक विसंगतिपूर्ण फैसले नियम बनाए गए, नोटबंदी से लेकर जीएसटी जैसा काले कानून लाए गए, किसानों के ऊपर जिस तरीके से तीनों काले कानून थोपने का काम किया, उनकी जमीनों को हथियाने का काम किया, राहुल गांधी जी ने लगातार इन मुद्दों को उठाया और उनके कार्यकर्ताओं ने और हम कांग्रेस नेताओं ने अपने क्रांतिकारी नेता का साथ दिया। जब पूरी तरीके से ये समझ में आ गया कि इस देश में नफरत विघटन बंटवारे के खिलाफ मोहब्बत की जंग लड़ी जा रही है, एक तरफ मोहब्बत है, एक तरफ नफरत विघटन है, जातियों के नाम पे, धर्म के नाम पर लोगों को तोड़ने का षड्यंत्र किया जा रहा है, उसको लेकर राहुल गांधी जी के ऊपर इन्होंने सीधा हमला किया है और ये पूरे देश का 140 करोड़ जनमानस पूरी तरह समझ चुका है। ये आम जनमानस की आवाज़ है और हम जननेता अपने 140 करोड़ जनता की भावनाओं से उनके संघर्ष में उनके साथ हैं और इन मुद्दों को लेकर हमको लगातार सरकार को चेताना है, संवैधानिक संस्थाओं को चेताना है, मीडिया को चेताना है कि अब आप सच को बहुत दिन तक दबा नहीं सकते हैं। इसलिए आज पूरे देश में मौन उपवास रख करके सरकार को बताया जा रहा है कि भारतीय लोकतंत्र को आप अपनी तानाशाही रवैये से झुका नहीं सकते हैं, तोड़ नहीं सकते हैं, क्योंकि कांग्रेस पार्टी वो पार्टी है जिसने इस देश से बरतानिया हुकूमत को और जो तानाशाही शासक था उसको मिटा दिया था। जब हमें
क्या लगता है राहुल गांधी की सदस्यता जो गई है वापस आएगी?
देखिए, वो सदस्यता तो कानूनी दांव पेच का मामला है और वो वापस आएगी या नहीं आएगी, राहुल गांधी संसद में सदस्य होंगे या नहीं होंगे, इससे बड़ा विषय है कि ये देश बचेगा कि नहीं बचेगा, देश का लोकतंत्र बचेगा, भारत का संविधान बचेगा कि नहीं बचेगा।
2024 के लोकसभा चुनाव 2024 का लोकसभा चुनाव बिल्कुल नजदीक है, छह महीने भी नहीं रह गए हैं, क्या तैयारी है कांग्रेस की?
देखिए, सांगठनिक ढांचे के को लगातार बनता रहता है, लगातार कांग्रेस पार्टी अपने अंदर विकास करती रहती है, आम जनमानस को जोड़ती है, बूथ लेवल से लेकर के काम कर रही है, संघर्ष कर रही है। पर इसके बाद भी सबसे बड़ा विषय है कि चुनाव लड़ा जाता है जन मुद्दों पर। जनता के असल मुद्दे क्या हैं? बेरोजगारी, महंगाई, उनकी जेबों में डाका डालने का जो षड्यंत्र चल कर रही है सरकार, आम जनमानस अपनी खुद की कमाई का उपयोग नहीं कर पा रहा है, ऐसा षड्यंत्र चल रहा है। उस षड्यंत्र के खिलाफ इस देश की जनता जो है वन साइडेड हुई है और अब एक तरफा इस लड़ाई को लड़ रहे हैं। हमारे सभी कांग्रेस के नेता आज मौन पर हैं। मैं इस वक्त वहाँ से हटा हूँ, इसलिए मैं आपको ये स्टेटमेंट दे पा रहा हूँ।
राजधानी Lucknow से वीडियो जर्नलिस्ट सूरज के साथ स्पर्श गुप्ता, Tv24।